नमस्कार साथियों जैज एमेडी नाम मुखेश कुमार दिल्ली से और अपने बारे में थोड़ा परिच्छा देना चाहूंगा क्योंकि परिच्छा देना इंपोर्टन जैसे हर बार बताया जाता है कि बहुत सारे साथ ही हो सकता नहीं हो तो उनको भी इसकी जानकारी हो साथे सार साल हो चुके हैं इससे पहले मैंने अपनी लाइफ में 20 साल नौकरी किया और नौकरी भी ठीक-टाक चल रही थी बड़िया थी कोई समस्चा नहीं थी क्योंगी घर में सब कमाने वाले थे मैं भी कमाने वाला भाई भी पिताजी भी तो इसलिए किसी परकार की समस तो यहां यह समझ में आया कि नेटवर्किंग में दम तो है लेकिन कंपनी सही नहीं मिली अप्लाइन सही नहीं मिले प्रड़क्ट बेस कंपनी नहीं थी फिर कुछ समय चली और फिर वो कंपनीया बंद हो गई तो नेटवर्किंग से पॉजिटिव था लेकिन नेटवर्किंग से दूर हो चुगा था डर लगता था किया नेटवर्किंग करने में कहीं ऐसा ना फिर पैसा जो है डूप जाए एक लाख रुपे जा चुके हैं और 2002 में अगर आप लाख रुपे की बात करो तो बहुत बड करता था कंपनी बंद हो गई तो मेरे साथ लगबग साड़े तीन अजार वरकर और रोल इंप्लाइज और हैल पर वगरा सब मिला कर रखते हैं सब एक साथ सड़क के आए और आज भी कोड़ में केस चल रहा है कंपनी ने कोई नोटिस नहीं दिया कोई हिसाब निया कंपनी सिस्टम मिली ओम सर और सतीजी मेरी दुकान पर दंद कांती खरिदने आया थे ग्रहात के रूप में शुरू में मैंने इसको अन देखा किया और तीन बार इग्नोर किया क्योंकि पहले जो निट वरकिंग से में हार चुका था नेगेटिव हो चुका था इसी के कारण लेकि अच्छे प्रड़क्ट में तो यूज करने में क्या जा रहा है यूज कि अच्छे रिजल्ट आए और दीरी दीरे करके स्टोर ले लिया और मीटिंग को एटेंड किया कि चलो इसको करके देख लेते हैं उससे में मूर नहीं था कि चलो घर में दुकान है खाली गया तो समझ में आई तो लोगों को जानकारी देना शुरू किया, बिजनस बढ़ता चला गया, दिरे-दिरे पैसा भी मिलना सुरू हो गया, पद भी मिलना सुरू हो गया और एस सिस्टम करते-करते अच्छा कासा निकल गया, टेकनिकल भी बन गये लेकिन फिर जिंदगी ने करव चार पांच चीजे एक साथ जिन्दगी ने पीछे बैक फूट पे धकेल दिया, चार पांच प्रॉलम में एक साथ आई, हर चार मिनने, छा मिनने में नहीं प्रॉलम बनती चले गई, लिकन यही था कि हिम्मत नहीं आरणी है, और अगर कभी खराब दिन ते जब नौकरी चूटी थी, तो अच्छे दिन भी बने, और दुकान भी चली चेंबीडी से भी पैसा आया, तो आज अगर फिर दुबारे प्रॉलम आई या, तो फिर प्रॉलम के बाद फिर ज़िए सॉलूशन होगा, फिर अच्छे दिन दुबारे आने स सुरू होंगे, और टीम सब छोड़के जा चुकी थी, लेकिन कुछ लोग थे, एक-दो साथी, वो लगतार साथ रही वह हो, और दीरे-दीरे करके फिर टीम बननी सुरू होगी, आज टीम ने फिर अपने पैर को पसारना सुरू कर दिया है, और काफी अच्छी टीम बन तो यही कहना चाहूंगा कि उतार चड़ा एक पार्ट है लाइफ का, दुख से हमें सीखना है, दुख से घबडाना नहीं है, और जो दुख से घबडा जाते हैं, वो अपनी पुरानी जिंदगी में चले जाते हैं, फिर वहां से निकल नहीं पाते हैं, क्योंकि अगर आप दुख के बारे में सोचोगे तो आपको दुखी मिलेगा, अगर आप समधान के बारे में सोचोगे तो आपको समधान मिलेगा, तो मैंने अक्सर समधान के बारे में सोचा, पॉजेटिवीटी बनाये रखी, कि कोई नहीं, यह तो खेल है, सुखर दुखका, इसका तो आना लगा रहेगा लेकर हम कितना दम रखने हैं अंदर इस खेल को खेलने में क्रिकेटर हो प्रोफेशनल से जो और पुर्दक खेला करता था आखरी बोल तक भी जीतने का प्रयास किया करता था तो यह अमारी जिंदिगी का लाइफ है आखरी सांस तक जो हमें लड़ते रहना है क नहीं किसी वहां कि प्रकार की प्रस्तिति है हमें उसमें हारना नहीं है और यही चीजें लगातार मेरे साथ चलती रही बहुत सारे प्रिदिधा ने फिर विकास करना शुरू कर दिया है, और बहुत जल्दी टीम में आपको royalty achiever भी मिलेंगे, technical achiever भी मिलेंगे, यह मेरा केवल एक का प्रयास नहीं है, यह पूरी team का प्रयास है, और इस system में जो बनना चाहता है, वो अगर प्रयास करेगा, वो ज़रूर बन कर करके दिखाएगा तो आज अपने एक्सपरियेंस से अनुभव को सीखा है और बहुत कुछ ओम सर ने है दद्दा जी ने पंकस्तर ने रमेश सर ने भी सिखाया है और बहुत सारी चीजे उन सातियों ने सिखाई है जो छोड़के जा चुके हैं बहुत सारी चीज उन लोगों एक्ति शोड़के जा चुके हैं तो इनहीं चीजों से समझ करके सीक करके आज आउगे बढ़ रहा हूं तो हमेशा हमें यही सिखना है कि अगर कोई छोड़के जा रहा तो हमें क्या सिखा रहा है ऐसा नहीं कि ओंदर कि चोड़के चले जाए आप उस से सीखिए कि उसने अ हाँ में जाएंगे तो आप इन सारी चुजों समझ जाएंगे कि वो नादान है इसने इसकी ताकत को तो मैंने अक्सर प्लान की तरह भी focus किया समान की तरह focus नहीं किया समान तो जरूरता है जर्या है इस सिस्टम में एक साधन है वह हम लोगों को आगे पहुचाने का लेकिन प्लान एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हमारी जिंदिकी को बनाता है और जैसे मैंने पिछली मीटिंग में बात करी थी कि अगर हमें पिचाण में परसंट से पांस परसंट लोगों में जाना है और गरीबी से अमीरी की तरफ जाना है तो हमें अपने फोकस तो बना के रखना पड़ेगा इस सिस्टम की सुरुवाद हम अपने जॉब को या शॉप को करते भी पार्ट टाइम भी हम सुरू कर सकते हैं और दीरे-दीरे जब हमारी इंकम अपनी जॉब या शॉप के वराबर या उसके आसपास पहुंच सकती है तो हम दिन नहीं ले सकते हैं हम इसमें फुल टाइप आ तो हमें यह मालूम होने चाहिए कि किस समय हमें कितने पैसे की जरौरत होती है कितनी हम इंकम लें महिंगाई से ज्यादा कमाया और अपने जीवन में सारी सुविधाओं को पूरा करें तो आज की तारीक में अगर हम देखा जाए तो पांस लाग, दस लाग, पंदरे लाग तो कम से का हमारी इंकम महिनने की होनी चाहिए, जिससे हम अपने जीवन को अपने परिवार के जीवन को एक अच्छा भवश्य हम दे सकते हैं फिर तीसरी थी सुरक्षा, आज परिवार की सुरक्षा बहुत इंपोर्टन्ट है, आज हम अपने परिवार को बहुत सारी चीजे देते हैं, सुब धाओं के रूप में, पंखा, कुलर, फेज वगरा, हमने उसका विकल्प ढूंडाता है, लेकिन क्या आज की तारिक में हमने अपने आमदनी का कोई विकल्प ढूंडा है, नहीं दोस्तों, हमारे पास कोई विकल्प नहीं है, और नेटवर्ट मार्केटिंग के ऐसा प्लेटफोर्म है, जो आपको विकल्प बना करके देता है, फिर आज स्वास्त का सबसे बड़ा रोल चल रहा है हमारे जीओन में, विशैली चीजे हम लोग खा रहे हैं, केमिकली चीजे हम खा रहे हैं, मिलावटी चीजे हम खा रहे हैं, जिसको आप प्रोख नहीं सकते, कोई गॉवर्मेंट नहीं रोक सकती इसको, क्योंकि इसका जाल इतना ज्यादा फैल चुका है, हर आदमी केवल पैसे के पीछे तो यह आपका आनुभव है, यह experience है, मैं एक दो दिन की बात नहीं करूंगा, तो इसका परणाम आप खुद बोलेंगे, किसी को बोलने की या आपके मुख से खुद निकलेगा कि लाजवा प्रड़क्ट ना लाजवा विगरड़ है, और विविन परकार के जल्ट आप लोगों को आप खड़े हो करके अपनी बातों को रखे हैं, तो हाथ पर फूल आते हैं, पर कांपने लगते हैं, जो आपको खड़ाने लगती है, लेकिन ये प्लेटफॉर्म ऐसा है, जो आपके अंदर से आपको ग्रो करता है, आपको बोलना सिखाता है, आपको चलना सिखाता है, किस के साथ कैसे बात करनी है, वो सारी चीज़े यहा कि आपको पैसा कमवाने का वह आपको एक जरीया बना करके रखते हैं लेकिन आपको कमवा करके आपको बना करके इस बहुत उल्टा प्लेटफॉरम में दोस्तों बाहर की दुनिया से फिर अगला पॉइंट आता है कि हम जब हम देखते थे पहले समाज में में परिवार नहीं है अगर हम अपने परिवार का सही परिवार बनाना चाहते हैं तो आपको जेमड़ी बिजनस करना पड़ेगा क्योंकि अगर आप बुड़ापे में बच्चे मावाब को क्यों छोड़ देते हैं क्योंकि मावाब के पास कोई source of income नहीं होती वो बच्चों को पर निर्वार हो जाते हैं लेकिन सिस्टम को अगर आप करते चले जाएंगे तो एक समय सा आएगा दो साल चार साल पांच साल के बाद आपके पास एक बहुत अच्छी इंकमानी शुरू हो जाएगा आप किसी को पर आशृत नहीं होंगे और जब घर में किस जिन्दगी काम नहीं करना है आपको दो साल, चार साल, पांस साल आप इस सिस्टम को इस सिस्टम के अनुसार आप काम कर लें अप यहां से जरूर सफल हो जाएंगे और उसके बाद आप एक तरह से रिटायर्मेंट के स्टेश पे पहुँच जाएंगे आपका काम करना हो रिटायर्मेंट के बाद भी करते हैं फिर ़िसमें इस परकार से प्रभाफषाली दम नहीं था लेकिन फिर भी बहुत सारे ट्ते शीचल इस सिस्टम में काम किया और हजारों लाख Theo Dorothy हैं इस के अंदर अगर व्यक्ति इस सिस्टम को इमानदारी के साथ अगर एक साल भी इसमें समय दे दे तो जो पहले चार तीन साल, चार साल, पांस साल लगते थे यहां से इंकम लेने हैं तो व्यक्ति एक-एक साल के अंदर ही लाखों की इंकम पर यहां पहुच सकता है गरात के रूप में मैं जानकारी देना चाहूंगा अगर कोई गराति गरात के रूप में इस बिजनस को सुरू करता है तो चार प्रकार से उसको बैनेफित हो दो दस से साथ परसंट के उसको छूट मिलती है और छे से बाइस परसंट उसके पास cashback आता है और अगर वहर मेंने 500 बिजनस वालूम, 1000 बिजनस वालूम, 1000 बिजनस वालूम, 1500 बिजनस वालूम हर मेंने अगर वो खरीदारी करता है तो साथ वे मैंने उसको गिफ्ट मिल जाता है डीपी परेट में उसके अनुसार 500,000, 1000, 2000 और सबसे बड़ा बैनेफित है उसका स्वास्त लाव आज अगर मै चूट की बात करूं तो आज मार्केट में कोई भी दुकानदार आपको छूट नहीं देता है MRPP देता है 1%, 2%, 3%, 4%, 5% तक की चूट मिलती है और उससे ज़्यादा वो कभी नहीं देता है फिर उस दुकानदारी के यहां से आप पूरी जिंदगी पर आप खरीदारी कर लें वो आपके अकाउंट में एक रुपाय नहीं देगा ना तो दुकानदार देगा आपको ना तो वो कंपनी आपको देगी कहां से आपका तो contact सीथा दुकांदार से होता है और दुकांदार के पास इस प्रकार से इतनी इंकम भी नहीं आती है कि वह आपको दे गिफ्ट की बाद करें गिफ्ट क्या देता है रुकांदार से हाँ मागने जाओगे साल में किलेंडर पकड़ादेगा दिवाली के टायम पहे है अर मैंन Sum I होती नहीं और साल में आपको 10 रुपे का क्लेंडर पकड़ाता है उससे आपको क्या मिलता है लेकिन जेंवीडी बिजना साथ आपको साल में दो बार गिफ्ट देती है और आप जहां जितना लेना चाहें उतना ले सकते हैं यहां पोई बाउंडेशन भी नहीं है फिर सबसे अच्छा लाप स्वास्त लाप जिया है आज हर आदमी जो है अगर अपने घर का कैलकुलेशन करें जेंवीडी प्रोड़क्ट को यूज करने से पहले की यह बात है कि अगर वो अपने घर में बाहर के प्रोड़क्टों को इस्तमाल कर र मिल पाता जा लेकिन अगर आप 6 मिलने का यहां प्रोड़क्ट यूज करें तो आपको 100% benefit मिलेगा कि आपके घर से सारी बीमारियां गायब हो चकी है तो एक गिरहाक के रूप में चार परकार से एक वेक्ति यहां से लाब ले सकता है लेकिन अगर इसको बिजनेस को रूप में वो करना सुरू करें तो लाजवाब result मिलते हैं दोस्तों यहां से लाजवाब benefit मिलता है सबसे बड़ा benefit है यहां से 50% awareness income आप जब इस सिस्टम में आते हैं तो यहां से एक बहुत बड़ा platform शुरू होता है आपके माध्यम से एक वेक्ति, दो वेक्ति, तीन वेक्ति, जि इस सिस्टम में आकर के उस वेक्ति को आप काम्याब करना सुरू करें आप खुद ना काम्याब हो अगर वेक्ति यह सोचे कि हां मैं उसको लेकर आगे आप यह काम करेगा और मैं काम्याब हो जाओंगा तो आप दोस्तों कभी काम्याब नहीं हो सकते हैं आपको उस वेक्ति शुरू कर देंगे तो आप कामियाब हो जाएंगे अगर आपने किसी एक वैक्ति को कामियाब यहां पर करना सुरू किया मान लिजिए उसकी स्टार्टिंग में 10 रुपे इंकम आई है तो कंपनी की तरब से उसको 10 रुपे तो मिलेंगे लेकिन उनमस से कोई पैसा नहीं कटे लेकिन उसकी 50% इंकम 500 रुपे आपको भी मिलेंगे यहां मार्केट में जब हम लोगों को यह समझाना शुरू करते हैं तो कई बार हम उनको पूरी डिटेल नहीं देते हैं हम लोगों को मिलते हैं कई साती इस प्रकार से कि आप जितने भी लोगों को लेके आएंगे उनकी इंकम जो मिलेगी उनकी इंकम की आधी इंकम आपको मिलेगी और सामने वाला यहां confused हो जाता है कि अगर सामने वाला एक लाख रुपे कमा रहा है तो उसमसे एक लाख रुपे में 50,000 रुपे जो है उपर वाले के पास चले जाएंगे एक लाख में यह मैं उनको पूरा खो अबने चाहते हैं लेकर किया उसकी कि अनदर आना सुरू जाता हैं तो ME मैं 2-1000 रुपे कमा रहा हूं ज्वाइनिंग के तुरूं अगर मैं इसमें और बढ़ा दूं तो ज्वाइनिंग का मुझे मिलेगा ही मिलेगा लेकिन फीचर में जब इसका प्लान बढ़ना शुरू हो जाएगा तो इसकी इंकम का भी मुझे मिलेगा तो वो केल 2 पे नहीं ठी सबसे पहले रख सकते हैं और यह पर रख रखते हैं किसी के सामने को सामने वाले पूरा खोल करके निकाला जाता है कि आज कंपनी ने अगर 50% income awareness यान अधारित किया तो यह present को देख करके नहीं किया कि आज कंपनी लोगों को लालस में लाने के लिए कि आप आईए और 50% income लीजिए पूरी हिंदुस्तान में किसी भी network company में यह income नहीं है आपको देते हैं तो यह के लुभावनी चीज नहीं है यह present का प्लान नहीं है यह continue चलने वाला future प्लान है जो बहुत गहराई तक बहुत लंबे इस तर तक इसके बारे में गहराई से सोचा गया उसके बाद फिर इसको जो है लागू किया गया जब लागू किया जाता था तो इसके उपर बात होती थी ओमसर के द्वारा तो काफी सारी चीजे ओमसर बताते थे इसके बारे में तो काफी अच्छा लगा कि कंपनी ने कभी भी किसी भी चीज़ को जब system में लेकर के आई प्लान में लेकर आई तो उसको present रूप में त्यार नहीं किया उसको future देख कर के त्यार किया यह तो एक बहुत बहुत बहु किसी भी किट की जुएनिंग के तुरू जो है और वहां से आप direct income उनका एक पेर बनता रूस इंकम के तुरू आपके पास आनी शुरू हो जाती है तो unlimited income है और कंपनियों में देखा पेर इंकम आती है और एक समय के बाद उसको रोग भी दिया जाता है क्योंकि अगर एक ल अगर कि आप किट के तुरू जोइनिंग कराते हैं वो आपको मिलनी मिलनी है और पेर बनेगा तो वो तो अलग से मिलेगा एक बहुत बड़ी income है unlimited income है दोनों लाइने को आप चलाते चले जाए आपने जोइनिंग कराई आपके टीम में जोइनिंग कराई और जैसे ओम सर न होगा कि कई बार हम लोगों को जो भी 17 महिने का चार्ट दिखाते हैं तो लोग सामने वाले यह सोचते हैं यह किर 17 महिने तक ही मिलेगा उसके आगे नहीं मिलेगा वहाँ इसकी चीजों को इस गहराई को और बताएं कि दोस्तों के लिए 31 लाग तक की income का ही चार्ट है लेक हमारे सलाइब लगना शुरू होता है, दस हजार 20,000, 40,000, 80,000, 1500, 35,500,000 तीन लागा हमारी रिय النटी शुरू उती है, 2- 4-6-,8- फिर हमारा स्पेकनिकल शुरू होता है service fromалась, 5, 5,000,000,ler पर फामिली फिरी आती है और 5,000, 10 daag, 2,000, 40,000, 80,000, 1,500, 0.5,05, 10,00 प्रोड और उसके बाद 25 कोड़ और इसके आगे भी अगर आपका बिजनेस होता है तो यह कंटीनुए आपको डिफरेंस इंकम आपको मिली शुरू हो जाएगी और यह बी अन्लिमिटेड इंकम है यहां पर यहां पर यहां आपका बिजनेस जिसना बढ़ता चला जाएगा ड लेकिन अगर किसी साथी से पूँचा जा डिफरेंस इंकम क्या है तो उसको इसकी बार में जानकारी नहीं है तो इन चीजों को बड़ी बारिकी से अपने अपलाइन के द्वारा आराम से बैड़ करके सीखिए बहुत से सारे साथी तो इसको एक दिन में भी समझ जाएंगे एक बार में भी समझ जाएंगे लेकिन आगे चल करके भूल जाते हैं लेकिन आप समझ करके जब संधाना शुरू कर देंगे तो आप यह कभी भूलेंगे नहीं तो यह प्रोसेस ऐसा है समझने और समझाने का तो इस डिफरेंस इंकम को निकालना और इसको सीखना जरूर सी अपने अप्लाइन से फिर उसके बाद आते है डारेक्ट जोइनिंग कराते हैं चार सो रुपे जो मिलते हैं या तीन है रुपे में वह भी यहां पर लिमिट नहीं है कि आप दो आजमी को लेकि आएंगे उसके बाद आपकी लोगों के द्वारा डारेक्ट जोइनिंग जाता हैं पर सकते हैं तो चारर परसंड की आपकी रुट्ण साढ़ग बिजनस अप करते हैं चार अलाइक की लाइप कर आपका कर ले तो आपको 6 पर संद की रोयल्टी आगी और 8 की जेनकपद है और हर वेक्ति जो भी इस हमें आनारा चाहता है तो उसका लीमिधी já ruins सम्मान के साथ उसको लिया जाता है उसके बाद है फंड इंकम एक लाजवाब इंकम है आज फंड इंकम फंड इंकम मार्केट में बहुत सारी चीज़े बोली जाती है फंड इंकम मार्केट में बोली जाती है लेकिन वहां क्या एक्च्वल में फंड दिया जाता है जैसे मुझे कंपनी के बारे में मालूम मोधी के वहां कहते हैं हम आपको कार फंड दे देते हैं किसी व्यक्ति की लगबग 10,000 के आसपास इंकम बनती है तो उनको कार अचीवर क जो है कार अचीवर बना दिया जाता है और नाउन पेमेंट कंपनी के तरफ से 50,000 की जाती है फिर बाकी जो पेमेंट उस व्यक्ति को दी जाती है और उसके बाद फिर उसका बिजनेस अगर आप डाउन होता है वो देना दे नहीं पाता है तो वहां से उसकी कार को उठा लि कुटा बार मिलीगा किसी भी पर कार का फंड आपको पर मिलेगा लेकिन जमर प्लान में इतनी बेहतरी इतनी milyज में भूबी एं कि आपके बिमेंट दूसार बीजनस जो कुटरय। या इसे बैठ करके इसके बारे में समझें कि A line, B line कौन सी है, power line, weaker line कौन सी है, या right left की line कौन सी है, क्योंकि हर वेक्ति ही अपने अपने साब से इसमें बाते करता है, लेकिन हमारा जो downline है, हमारे जो साथी है, वो इसमें कई बार संशय में आ जाते हैं, यार वो A b बोल रहा दूसरे ने रयाइट लेफ्ट मे पूला ये राइट कौन सा है लेफट कौन सा है हम राइट को A बोले या B बोले हमे समझ में neither आता है फिर पावर्लाइन याén लाइन कौन सी है यह शिचन्से में आ तो इसको एक बार बैट करके सभी एपलाइनों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि अपनी टीम को इसको एक बार जरूर पुरा फोकस करके पुरा किलियर करें और इससे स्लैब पकड़ने में समझने में बड़ी असानी रहती है तो फंड इंकम ऐसी इंकम है जेमीडी में बहुत लाजवाब इंकम है आपकी जिस भी लाइन में एक भी बिजनस कम होता है और आप फंड की इंकम में आप पहुंचते हैं आपे साड़े तीन लाग 2% की रॉयल्टी पे फिर आपकी 4-6% यहां से इंकम बननी सुरू हो जाती है एक परसंट से ले करके 9% जेमीडी बिजनस देती है और यह भी अनलिमिटेड है और हर महिने मिलने वाली इंकम है और इसको आप बहुत यह इंकम एक फिक्स इंकम है इसमें स उस लेवल के अनुसार आपको आपका फंड इंकम कॉंप्लीट मिलता है यह यहां पर डिटेक्ट नहीं होता है तो बहुत लाजवाब इंकम है मान लीजिए अगर आपने लगबड एक करोड़ का बिजनस कर लिया और आप साथ या आठ परसंट पर आप महां पहुंशते है तो एक करोड़ का आपका फंड इंकम साथ लाग आठ लाग रुपर यह तो फिक्स है आपका यह तो मिलना ही मिलना है फिर उस कंडिशन में आपका डिफरेंस इंकम भी आलाग जो टेक्निकल इंकम बनके आता हो भी मिलता है आपका 50% आवेरनेस इंकम भी मिलती है आपकी प के बाद technical आपका बनता है कि वह साड़े तीन लाग, साड़े तीन लाग पर आपके 8% की रोल्टी आती है उसके बाद अगला लावल होता है 5-5 लाग का technical income जिसको हम परल बोलते हैं जहां से शुरू होता है यह और इस देक्निकल इंकम से बढ़ करके फिर continue चलती है और 1% से ल आपका यह ऐसे बढ़ते बढ़ते continue चलेगा तो यह इंकम भी unlimited है और फिर family security हमारी आती है पांस-पांस लाग से सुरू होता है बहुत लाजवाब income है family security अगर किसी और company की हम बात करें तो जब तक आप उस system में रहेंगे आपने turnover को maintain किया है आपकी family security आपको मिलती रहेगी ल और अगर दूसरी company में बिजनस सल रहा है तो family security तो आएगी लेकिन किसी कारणबसा अगर business zero हो गया तो आपके घर में एक रुपया आना मुम्किन नहीं रहता है वाँ बंद हो जाता है लेकिन जेमडी business में family security एक लाजवाब income है आपने पांस-पांस लाग का business donor तरब किया और 6 में आपने इसको maintain किया और maintain असानी से हो जाएगा दोस्तों आज अगर आप इस business को सुरू करें तो आपका business volume है zero लेकिन आपने इस business को लगातार काम किया एक साल डेर साल आपने इसमें काम किया और अगर आप पांस-पांस लाग पे पहुंच गया है तो ये भी हकिकत ह है कि जीरो से आप पांस-पांस लाग पे पहुंचे हैं तो पांस-पांस लाग से आप दस लाग भी पहुंच जाएंगे तो आपको इसमें शंसे करने की ज़रूत नहीं है कि कंपनी ने आप एक यह बाउनडेशन लगाया है कि 6 मेंं मैंने करना पड़ेगा यह बाउनडेशन दोस्तों यह तो कभी भी इसको आप इस नजर से ना देखें। कि कंपनी ने एक बाउनडेशन किया है जब अगर आप जीरो से 5-5 लाग पे पहुंचे हैं तो तो 5-5 लाग से 10-10 लाग पहुचे हैं दोस्तों जब आप 10-10 लाग पहुचेंगे तो 5-10 लाग तो आपका इतोमेटिक मेंटिन हो जाएगा अच्छा मेंने के लिए तो आप इसको कभी भी इस कंडिशन में मत देखना कि कमपनी ने टर्म और कंडिशन सामने रख दिया है ये तो आपके फीचर के लिए टर्म और कंडिशन रखी है और ये इसली हो भी जाएगा जब आप 10-10 लाग के बिजनेस का टारगेट लेकर उसे अचीव करेंगे और जब भी आपकी फैमिली सिगोटी 5-5 लाग का 6 मैंने मेंटेन होती है तो कमपनी का टर्नोवर का 1% पैसा अलग से निकाला जाता है और उस समय जितने भी फैमिली सिगोटी अचीवर होते हैं उन समय वो पैसा डिवाइड कर दिया जाता है यहां की खूबी यह है कि किसी कारणोबस अगर कोई दुखत गटना गटती है या सरीर ने काम करना बंद कर दिया पैरलाइसीज हो जाता है वो वैक्तिस के नाम से एटी है और आपका बिजनेस चल रहा है तो आपके घर में सारे बिजनेस का पैसा आता रहेगा लेकिन किसी कारणोबस अगर बिजनेस पे कोई अशर पड़ता है और बिजनेस आना बंद हो जाता है तो उस बिजनेस के टर्नोवर का पैसा तो नहीं आता है लेकिन कंपणी नैंप्रॉसेस जारी किया है प्लान पर रखा है कि आप जो family security में सामिल हो चुके हैं 6 में नई system को maintain करके वो एक परसंड का पैसा आपकी family के लिए जाता रहेगा इसको बोलते है actual family security income जो आपने अपने लाइफ का एक बहुमूले समय जे मिडिक बिजनस में आपने दिया है तो अपने company के मालिक Mr. Rajis Srivastav जी ने बहुत बहु अगली इंकम इसको निकाली है इसके लिए हम सरका हम बहुत बड़ा बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जो आज अगर हम किसी और native marketing की company के हम बात करा तो उसमें family security income इस परकार से नहीं है कि आपका अगर बविश्य में बिजनस किसी जीरो हो जाता है तो आपको नहीं अतार मिलती रहती है फिर अगली इंकम हमारी store awareness income एक लाजवाब income है और दूसरी companyों में जैसे गर हम बात करें वहां गर हम store खुलवाते हैं या जो भी वहां पर store खोलते हैं तो वहां पर लोगों को लुभावनी चीज देते हैं कि आपने store खुलवाया है तो हम आपको 2%, 3%, 4%, 5%, इनाम के तौर पे दे दिया जाता है उनको, gift के रूप में दे दिया था कि आपने एक नया store खुलवाया है तो आपको यह commission है आपका और उसी छोटे-छोटे commission के लिए केवल एक बार के commission के लिए लोग महां पर store खुलवाते हैं लेकिन GMD में ऐसा नहीं है यहां पर आपको gift नहीं देती है आपको कोई commission नहीं देती है लेकिन जिसके माद्यम से store खुलता है उस store पे लगातार जो sale होती है उस sale के business volume का आपको पूरी life जो है 2% पैसा आता रहेगा और अगर आपकी team में आपके माद्यम से जिसने भी store खुलवाया है तो 2% उनके पास आएगा और आप उनकी awareness है तो 1% आपके पास भी आएगा यानि कि 2 और 1-3% पैसा company store awareness पे दो करम में ये उपडिवायड करती है और केवल यही निदार इतनी है कि एक ही store खोलने से आएगा आप अपनी life में जितने मर्जी store खोलें और किसी भी area में खोलें उस store awareness का आपके बाद 2% continue आता रहेगा यह बहुत बहुत बहुतरीन सिस्टम है यहाँ पे आपको 50% awareness मिलती है unlimited pair income मिलता है unlimited difference income आपको मिलती है unlimited direct joining आपको मिलती है unlimited fund income आपको यहां से मिलता है unlimited technical income आपको यहां से मिलती है unlimited family security आपको यहां से मिलती है unlimited store awareness आपको यहां से मिलता है unlimited और क्या चाहिए दो जिन्दगे में अनलिमिटेड के अलावा और भी कुछ है क्या सब कुछ जेमविडी कंपनिया आपको दे रही है एक मार्केटिम प्लान जिसके अंदर पूरी ताकत भरी हुई है जो आज पूरे हिंदुस्तान पूरे विश्वे के अंदर ऐसा कोई प्लान नहीं है जो आपको अनलिमिटेड इंकम हर प्रोसेस में यहां दे रही है तो अनलिमिटेड कंपनी दे रही है तो अनलिमिटेड आप भी मेहनत करें और इस अनलिमिटेड इंकम को लेने का पूरा-पूरा प्रियास करें तो इसी करम मैं आज की बातों को मैं यहां अपनी रोखना चाहता हूँ और आज अपने भी कुछ बहुत सारे बहतरिन साथ ही हैं, तो एक करके मैं उनको भी बुलाना चाहता हूँ, तो सबसे पहले मैं चाहूँगा कि विनीता रासपूत, जो दिल्ली से है, सर एक बार विनीता जी का माइक जो है, अन्मूट कर दिया जाए, विनीता रासपूत हेलो, हेलो, आवाज आ रही है सर, आ रही है विनीता जी आ रही है, बोलिया, जै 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 अम बीडी सार, जै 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 अम बीडी सार, और सभी सातियों को मेरा नमस्कार, मेरा नाम विनीता रासपूत है, मैं पिजनोर से ब्लोंग करती हूँ, और मैं बदर्पूर में र मैं अपने अप्लाइम के सरकत रहने आवाद करना चाहती हूँ कि उन्हों ने मुझे पहली बाद जो निटिंग में बोलने का मोका दिया और मेरा जनम दिजनों में हुआ है और मैं मेरे जो है मेरे सार भाई दाने मैं जिम्में सबसे चोड़ती हूँ और मैंने अपनी जो पढ़ाई किया वह अपनी पढ़ाई ट्रैल तक की है और उसके बाद में प्रैल करने के बाद में साथी हूँ और वो जो अब जैसे साथी से पहले हर लड़की था एक अपना होता है कि शादी के बाद उसके पास हर चीज़ हूँ अच्छा पती हो अच्छा परिवार हो मेरे पास मेरा मेरा जो हज़्डाएन मेरा बहुत अच्छे है जो मेरा साथ देते हैं हर उसमें मेरे साथ सर एक बार विनिता जी का माइक दोबारा अन्मूट कर दीजिए हलो अब आज आ रहे हैं सा आ रहे है विनिता जी बोलिये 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 हमारी कर नहीं साधी मैं खाउस्टबाई हूँ और मेरे हज़्वेन का नाम नम्हीं कुमाल है वह तो बहुत आटो मोबाल में काम करते हैं हमारी करोना से पहले जो लाइस के बहुत अच्छी थी उसके बाद करोना है करोना में हम अपने गाउं चले गए तो जब मेरे हज़्वेन को एक जोब के बारे में बता चला तो मेरे हज़्वेन फिर से जोब को करने के लिए करने लगे तो उसके बाद फिर सम दिल लिया है हमारी करोना के बाद में बहुत उता चलावाए और बहुत मेरे हज़्वेंड ने मेरे हज़्वेंड जो है मतलब उनके दातों में एक बार दात हुआ तो वो जो है सर के सोपर गए सर ने उन्होंने सर से कहा कि सर मेरे दातों में बहुत दार्द है तो सर ने उनको बीदंद के बारे में बताया पार टाइम जोब के बारे में बात की तो मेरे हच्षए ने ुला मेरे पास तो मैं तो memeично कर सकता लेकिन जो मेरी में आहिक लेकिन जो मेरी मारम हूँ तो हो हमvine मेरे मुझे एक संडे की मिटिंग पाले में बताया। उन्हों दे घँ जांब मिटिंग में जा हुए ज़ए, में मीटिंग चाहिएः। मैंने मिटिंग भॉट अफ्षी कर्या। मैंने पिर अपने मीटिंग से आज में चाहिए और जा जा अचिए ब अवे को नचसब है, distribuity कि अगले, संदेय में मीटिंग तागले में भी में जुटने भी स्थाप्रोडट्थ यूज किया है, जैसे वह मैंन सगी है, जने मतले खी कितने भी धी Π्रोड़क्ट्त यूज क्रहें मेरी तरहा हुज सेहत में सुधाराया है मैं उसके मेरे हज़ेंटे नही इसे मेरें हम Кाम करना शुरू कर दिया और भी उसकर उनकों का अथतों कार। उनके हैं उनके हैं भुझ जादा जादा देछाल उन्होंने इस्टेहना बुस्तर यूज दिया, तो उनके जो हातो पेरों में दर्द था पर कम होने लगा, मतलब बोलते थी कि अब मेरी जो है सेयत है बहुत अच्छी है, कि अब मेरा दर्द नी होता, उसके पर पर फिर हमने भी जितने भी प्रोड़क्त है, सब यूज करें, वैंबूर गृति उनके स्थेहत में जो वो घृता रहाया कि मिर्व मेट इपने हेल्ट के बारे में..? मैंने मिर्व मोट की यह का यह का करो यह करना चाहिए छुबह पानी पीना चाहिए मतब घरने भड़त की बताई की तो उन्ची जो को मैं कर भी रही हूं, मैंने, मतब Slim 2020 भी यूस कर रही हूं, जिसे मुझे थोड़ा, मतब ज्यादा तो नहीं, तेकिन थोड़ा, मुझे लग रहा है कि मेरा थोड़ा-थोड़ा बेट वो हो रहा है, तो मेट कम हो रहा है, और अगर मैंने कुछ गलत वोला हो, तो उसके लिए मैं मासिमाइना चाहती हूं, और एक बार फिर सर का धन्या बाद करना चाहती हूं, तो सर्ने मुझे पहरी बार बोलने का मुक्ता दिया है, थैंक्यू सर्कों, और मैं अपनी बारी को यही जिराम करती हूं, जा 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 जाए अगरी जीू और नवीन जी दोनों हस्वेंड वाइफ हैं, जो सिस्टम को कर रहे हैं, नवीन जी जॉब करते हैं, विनिता जी हाउस वाइफ हैं, तो दोनों लोगने बहुत सारे प्रड़ोड को यूज भी किया और अच्छा भी लगा, दोनों लोगों की तवियत भी लगातार, सुभा हो रही है, और बहुत जल्दी एक बहुत अच्छा बिजनेस दोनों लोगों के माधियम से आएगा, तो इसी क्रम में मैं यावाज, जैसे कि मतब आज की जैसे मैंने आज की वीडियो देखिया मीटिंग में, तो उन्होंने मतब अपने लाइफ पासने के बारे में बताया मैंने मतब अपने लाइफ पासने को देखके ऐसा वोला था, सर ऐसा कुछ नहीं होता, अगर हजबेंड चाहे हजबेंड का रहा हु या गोड़ा, लेकिन अगर हजबेंड दिल का अप्षा हो, अगर आपका साथ सदे रहा हो लाइफ में, आपको अच्छे से वो कर रहा हो, तो Giving अगर आपको सपोर्ट कर रहा है, तो Sir, बहुत बढ़ी बात है, बिलकुल सही कह रहे हैं आपसे, रंण डूप से मतलब नहीं है, हमरो से मतलब नहीं है, इम्पॉर्टेंट हे हमारा सब्ट, हमारा सथिया ही वात है準 कि हमें रंग रोपसे कुछल नहीं लेना देना, हम कि इसमें कितना सप्पोर्ट करें तो आगे बढ़ो अगर तुम करोगी बोलोगी तो तुम कर सकती हो आगे जाए बहुत कुछ बोला है आपने और आपका बहुत बहुत धन्यवाद बाकी आगली बार मौका मिलेगा तो आप फिर अपनी बातों को रखना क्योंकि और भी बहुत सारे साथी हैं जिनका नमबर आना है तो इसा क्रम में चाहूंगा सर नवी जी आपके साथ बैठें याए तो एक बार नवी जी को मौका दीजिए अ हेलो कि अ कि अ कि कर दो कर दो दो करता हूँ थीसरी वार यह मोकर मिला मेरे को बोलने खाए और इसके लिए में सर्का बहुत बहुत भुत तख्यवाद करता हूँ जैसे कि में विन्यदा छी ने बताया है कि अग्रो ती यह बात बहुत बढ़े लगे जिए हघ्वान इंका साथ जेगा जेरा कि आज अग्र बहुत बहुत शुक्रिया आपका जैए आपने समय की कीमत को समजार अपनी बातों को पूरा प्या तो दोनों आजमेंड वाइफ है और ये बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जिसमेंगर आजमेंड वाइफ मिल करके काम करें बहुत तेजी से आगे जो है इस बिजनेस को बढ़ाए जा सकता है तो इसी कड़ी में में आगे जो है अपने एक रेट लीडर जिनको आप अबेंजी और विनिता जी आप अपना माइक को बंद कर दीजिए केला देवी जी बोलिये एलो केलो को अपने फिर से मोका दिया हमें बोलने का और मोका तो देते ही हैं में सपोर्ट भी बहुत देते हैं अब तो पुरी होती है कुछ नहीं हो पाती है तो ऐसी कोई बात रहें कि पढ़ा ता फिर भी होसला कि चलो करेंगे कुछ ने कुछ ने कुछ आपड़ते पड़ते ही पापाजी ने साधी की बहुत जल्दी करने लगे पापा बोले कि मैं बहुत बीमार रहता हूं आप तब बहुत लुठाएं तो थे निवी तो सब के तो इसके बाद में पिया प्रहाद सब्योर में शाधी करना था ज्ड़ता तो मैं ने आप दने की बड़ी लड़की को नहीं पढ़ा है कि तो पड़ा रहें हैं। पर जानार ये घर काम कर लेती है पटड़ीं ये अपने बन से पड़ रही है। तहीं हम एक चाची थी उनकी सप्वोर्ट द्वारा पड़ी थी और मेरी अन्दर भावना है worthy कि मुझे पड़ना है पड़ना है तूम पड़ना की दिखाया मुझे तुग मैं बाद हुए ती मैं उसके पड़ने के बाद मैं आषभरने के आए स्कूल है था वाऑपा थोड़ा पढ़ के भी चल जाएगा, और ना पढ़ के भी चल जाएगा। जो पढ़ाऊ तो सही से पढ़ाऊ मुझ कुछ कर सकती हूँ। लेकर मैं डिवांट थी कुछ करने की दा मैंने बहुत ख्रशी थी नोकरी की थी पुलिस का फोरम भी वहाता है वह घू मेरे साधी तयब होगी तो मेरे पती नहीं करने दिया फिर मैं सिक्टर मित्र में फोरम बरा वह भी मेरा कैंचल करवा दिया क्यां है ओ weld है अज़ से आफworkal करेंं मुझे बाइप में नहीं ओर्स मेरे घंटाभ जादे एंप करने ते कि अप namely झारियान की मैं शेंट से इस मुझे बहुत जादा समझ्ष भी दुखी थे बच्चे भी पर्वार वाले भी के बहुत जादा बीमार रहते हैं क्यूं रहते हैं अंधर से बीकनिस जादा कि आप सब लोग जबंद कर लिए सब कोई का द Frumוב कली लेने के बढ कलीव बदर पुर गई करना है करना है तो मैंने जोइनिंग करवाई तो वहां से फिर मैंने थोड़ा-थोड़ा एक्सपीरेंस लिया विनकी कुछ तो होगा जब इसमें लेडिजर काम कर रही है तो बहुत सारी देखी ती गिरूफ में देखती थी वह जाता लाला चाहता था जब यह इतना कुछ कर सकते हैं हाथ पेर भी दिया आखें भी दिये भगवान ने तो मैंने पंदरा दिन भास सर दिमाग भुमाने लगी थी मैं मुझे कुछ करना तो मैंने किट बनाई फिर मैं दीर दीर निकनने लगी अब इसमें मुझे बिजनेस में इतना अच्छा लग रहा था कि एक मैं जानकारी उससे बाद में मुकेश सर को इतना सपूर इतना परिसान करती थी फोन करकर करके सर ये दवाई कैसे करना ये कैसे खाना आज तक भी मैं कितना भी फोन कर लू हर कस्ट्यूमर की बात सर से ही मैं कराती हैं सर कभी गुस्सा नहीं होते सब से अधर मुझे इसमें यह कर दो कभी नी डाटते कि आपने क्यों फ़ोन किया बार वार कि कर रहे हो तो मुझे और जाद अच्छा लगने लगा कि चलो कोई आप बुरा ही नी मानता किसी से बात कराते हैं बुलाते तो आप ही जाते हैं कि मुझे इतना सपोर्ट मेला आगे बढ़ती चलेगी तो मेरे पती ने श्चूर की भी बात की थी फिर हम दोनों ने इसमें जोइनिंग किया कि चलो अच्छी बात हैं सपोर्ट देते हैं तो कुछ तो करवाएंगी तो एक रिलेशन इतना अच्छा हो गया है कि साथ पैस होगी या कुछ भी तो ऐसा नहीं है और ना जाती हूं तो मुझे जबरिष्टी बुलाते हैं वो क्यों बलाते हैं कि हम कुछ सीख लें आगे कुछ कर सकते हैं करने अब बच्चा स्कूल में जब पढ़ता है तो देख पढ़ता है तो उसे पढ़ाने का मन करता तो वह यह पिजनिस है जो दिहान देगा तो उसे बहुत टायाम देगर समझाया भी जाता है तो मैंने यह बिजनिस आपकी भारतपुर में पहला चुकी हूँ दवा भेजी ती मैंने बीपी आई की तो उनका फ़रसा फोन आया था कि बहुत बेड़ा बहुत दवाई से आराम है मुझे और मैंने उत्तराकंड में सातिया होंगे उत्तराकंड के वहावी मैं दवाई बेजी ती तो अब दोबार जाएगी संडे को दवाई तो महां भी बहुत अच्छा रजल अब दोबार जाएगा और मैं सूरचपर मगई तो वहां एक जोइनिंग भी थी और वहां पर एक डॉक्टर साव है मैं तो अच्छा लगाता है वह उन्होंने मेरे पास फोन किया ता कि आप बहुत अच्छा लगा था हमें बहुत अच्छा लगा था हमने नहीं लिया ता आप से हमने समझा इसी घूमने वाले हैं मैंने की यही तब इस वास तोड़ चुके हैं बेश्टीज वाले और यह सभूर तो इसलिए को बोर नहीं देता है तो वहां भी आप जाओंगी एक परी चौक से फोन आया था कि मैड़म आपका सावन और पेष्टा में बहुत चलो अच्छी बात है गाहों से भी मैं जहां कहीं दवा दे रही तो रजल्ट अच्छा ही आता सबसे अच्छा मुझे यह लगता है इसमें और रही बात मेहनत की के सोच को बदलो और सोच बदलना ते गलग चीजा लिए कि जिस चीज को हम सोचते हैं वो कभी नकभी कभी है एक चीजा अज सुच मेरे जोब करने की बहुत ज्यादा इक्छा ती आज मुझे इसी जोब दिभगवान ना के बच्चों के पास भी रहती पती के पास भी रहती और शर में अडम के पास भी उप नकलों तक दिखाई देते रहते और देखते भी रहते सबकों बहुत अ प्रफ़ाद करते हैं और दद्दा जी सर को तो मैं नहीं जानती हूं लेकिन उन्हों को पहली बार मीटिंग में देखा था तम बहुत खुश हुए थी कि मैं तो सर कभी देख गी नहीं है और मेरा नाम भी लेते हैं तो अच्छा लगा कि कम्पनी के हम जब इस बिजनेस में किया सब जानने लगे तो में इस बिजनेस को करेंगे तो क्यों नहीं जानेंगी तो महेनत की ऐसी बात है कि मैं छोटी सी चलो आगे सुनातीं सट टाइम तो है नहीं सुनाई तो बहुत तेजी से प्यास लगी ती तो मटके में वो पानी की तलास में घूम रहा था घर में एक मटके के अंदर पानी रखा था उस में को पीने की कोशिस कर रहा था लेकिन वो पी नहीं पा रहा ताट नीचे था और शबस एक छोड़ी थी तो इसलिए वह कह रहा था कि इस पणी को तो मुझे भी नजी ते हाइए लेकिन महनत कैसी करना है जैसे संब्हों एक स्वाल देखा हैं तो उन्े ऑफ इसे तैकन देख ने देनीरा तो एसे देखने था हमें दिखाई दे रहा था तो इसी के साथ यह कानी है कि उसने सोच अपनी सोची कि इसमें कंकर डाल के देखिता हूं ये पानी उपर आता है यह नहीं तो कोवे ने पत्थर डाला वसमें तो पाणी फोड़ा ऊपर आगया फिर एक अंकर फिट डाला तो पानी चला गया मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है तो जाना मैहनत कर रही है तो शुमीर मढई जाने को हो बद चाय की पती है तुल्सी को अच्छा लगा और मैं कुछ प्रोडक्ट मा रखना है कर चुकी और इसमें पहले जाती थी तो ऑल इंडिया उस्पीटर सब दर जंग मैं दो दो तीन तीन चाट दिन जाती ती घूमती रहती तर तो वो चीज मैं चार महीने इसमें हो गई मैं भी डॉक्टर के पास नहीं तो डॉक्टर भी मुझे मिलेते तो कह रहे कि आप तो तो कह रहे कि कहा गाओ चले गए थे कैसे मिन की नहीं सर अब हम थोड़ा अपनी दवाई हम कुद करते हैं कैसे मिन की मैं आई अर्वेधिक दवाई हम जुड़ी हूं तो मोरों को भी ठीक करने लगें तो बहुत खुस हुए थे कि अच्छी बात है मैं आप से परेसांदा बहुत जादे बीमार रहते थे तो सबसे कुछी है कि हम भी ठीक है हमारा परिवार भी ठीक है पर बढ़ शी पूछते हैं कि आप इसमें क्यों लगी हो इसमें कोई आपकी तनखा है क्या हम थोड़ी सी मुस्क्वान आदे में तनखा तो नहीं है अब इतना अंतर है कि जब मंट पंद में जाएगी कहीं न खहीं से तो मेहनत करोगे तो फल तो ज़रूर मेले गई सार धन्नलबाद करती हूँ आप मेरे बहुत महनत करते हूँ अलका मैं भी बहुत महनत करती हैं जो कुछ भी कहती हुं तो सुनने को भी तयार रहती है और थेंक यू सर, टाइम भी बहुत काफी हो गया, जेजे मेडी से विसात्यों को गुड़ नाइट शुक्रिया अलकाजी, और एक बहुत अच्छी काहनी सुनाई, ये काहनी तो हम सब लोगों ने पहले भी कई बार सुनी है, लेकिन क्या हर इनसान इस पर अम्मल करता है, पानी पीने की ज़रात है तो पत्था तो डालना पड़ेगा ना, तभी तो मटके में उपर पानी और जो महनत करेगा उससे मिलेगा, जो नहीं करेगा कि लाइड़ी लगा के बैठ जाएगा, उससे कुछ नहीं मिलने वाला है, तो समय हो चुका है, लेकिन अगली अवाज में सर अलका जी, अलका चोहान जी की मैं माई कॉन व्यूट करवाना साता हूं, तो थोड़े से समय में अपनी बातों को रखे, जी सर्ण, सुक्रिय सर्ण, और बहुत बहुत धनवाज सर समय दिया, टाइम हो चुका है, लेकिन बहुत अच्छा लगा, जैसे कि आज सभी ने बोला, और सब से पहले में सभी को नमस अच्छा लालशा बोला हैं, बहुत बहुत भाझा दनवाद आपका, और यहीं चीज होती है, कि सपने किसी के अंदर होते हैं, लेकिन कहीं न कहीं एक हाुस-वाइफ अपने Сपनों को ही दवा के अपने सपनों को संजो कर और जीती रहती हैं, लेकिन यह सेपने हम लोगों फ़िर से सपने जागरे हैं और वाइफ सपनों को इस सिटम से पूरा कर सकती है और बहुत अच्छी बात तो ये है की ये बिजनिस और ये Clay सिटम से आगर हमें अपने सपनों को पूरा करना तो बड़ी ही आसानी आसां सा तरीका है relatedust पर पैसे के साथ नां सम्मान पहचांस उरच्छा सरकल सब कुछ वो सारी चीजे मिलती हैं जो एक सब्सक्रा सहं दो हम एक हम होता है कि हर एक चीज को मिलती है तो बहुत अच्छा लगता है और बहुत अच्छा भी लग लग रहे हो कि हर एक लेडिज अपने सपनों को फिर से जागरो कर रहे हैं और उस सपनों को काम करने के लिए और बहुत-बहुत धनवाद करती हूँ और जैसे कि मेरे बारे में तो सभी लोग जानते हैं लेकिन मैं भी कहीं न कहीं एक बीमारी के जरीए इस सिस्टम में आई प्रोड़क्त तो लाजबा भी ही है और बहुत-बहुत धनवाद में दद्दा जी का करना चाहूंगी कि इतने सांदार जो प्रोड़क्त निकाले किसी को भी दे दो तो वहां से रिजल्ट आना ही आना है तो यहां से हम पैसा भी कमा रहे हैं और पैसे के साथ लोगों की दुआएं कमा रहे हैं यह सबसे बड़ी बात है आज किसी भी फिल्में अगर हम पैसा भले ही कमा लें लेकिन पैसे के साथ कोई दुआएं नहीं कमाता है और यही सारे चीजे मुझे अच्छी लगी ती यहां पर और बहुत-बहुत धनवा सर और कि हर एक इस्त्री को जो अपने सपनों को पूरा करने का एक मोका मिल रहा है और बहुत ही एचा सायोग हमारे सभी गुरूओं का सभी अपलाइनों का मिल रहा है और चाहे वह ओम सर जही आच्छी जानकारी, अच्छी ट्रेनिंग, जिनकी वज़ए से मैं कुछ चलना सीक पाई, बोलना सीक पाई, तो बहुत-बहुत धनवात मैं हमसर का करती हूं, और मुके सर का बराबर हमेशा सपोर्ट रहता है, बराबर क Keysd ρम से के अधन मिला कर चलने का एक हमेशा साथ खड़े रहते हैं, आज उनकी वज़े से मैं कुछ कर पारी हूं, आपसी पारी हूं, रमेशा का बहुत-बहुत ही अच्छा सयोग रहता है, बहुत-बहुत धन्वाद में रमेशार का करती हूं, और आजा सरका बहुत ही अच्छा सयोग रहता है, आजा सरका जैसे कि कभी भी फॉन मैं न लगा पहूं लेकिन सर का फॉन हमेशा सर का फॉन आता रहता है और कहीं ना कहीं बहुत कुछ जानकारियां दे जाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है इस आरी चीजें और आज मीटिंग के द्वारा जय से सबी से बहुत एच्छी जानकारी मिलती है。 चाहे वो, रुद्र, शीव सर हों। बहुत ही अच्छी ट्रेनिंग जबर्जस्ट्रेनिंग देते हैं सर। तो आज ये सिस्टम के माध्यम से जुम मीटिंग के माध्यम से हम सब किसी ना किसी से कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं और यह सिखने का ही बीजनेस हैं. सीकर सर कितने अच्छी ट्रेनिंग देते हैं, कितने अच्छी मीटिंग करते हैं. इसनिय вспuji jornalा जी रानी जी सीखने के तो मैं ज्यादा तो नहीं बोलूँगी क्योंकि समय तो बहुत हो चुका है और आज सर ने जो टॉपिक रखा था, मार्केटिंग प्लान पूरा दिया है बहुत ही सांदार अपना मार्केटिंग प्लान है तो हर व्यक्ति मना नहीं कर पाता है आज नहीं तो कलो से आना ही आना इस सिस्टम में तो बहुत ही जबरजस्त प्लान भी है और प्रोड़क्ट भी है और हमारे गुर्गों का सही योग भी है हमारे अपलाइनों का सही योग भी है बस अपने आपको बहतर बना लेना है और बहुत-बहुत धन्वाद में अपनी टीम का करना चाहूंगी जो कदम से कदम मिलाकर हमारे साथ चल रही है चाहे वो बबिता मैडम हों, दीपा जी हों, केला जी हों, अलका जी हों, और नीलम जी आज सुरू हो गई है और पुजा जी है आगरा से, तो बहुत अच्छा लग रहा है और मेरा भी पूरा दिल से आप सब के लिए प्रियास रहेगा कि आप सब के साथ मैं भी अपना पूरा हंडेट परसेंद हूं और आप सब के सबनों को पूरा कर सकूं तो बहुत ही अच्छा लगेगा, अपने सपने को पूरा करना बड़ी बात नहीं है, लेकर अगर हम सिश्टम में किसी को लेकर आए, उनके साथ सहीयोग करना, उनके सपनों को पूरा कराना, ये बहुत बड़ी बात है और बहुत अच्छा लगता है, तो मेरे सहीयोग हमेशा आप सब के लिए रहेगा इस तरह से तो जाता नहीं बोलूंगी सर और समय बहुत हो चुका है तो बहुत बहुत धन्वा सर आपने मुझे इतना मौका दी गया थैंक यू सर जै जैंबी दी शुक्रिया अलका जी आपका भी और समय हो चुका है तो इसी क्रम में मैं सबसे पहले ददा जी का धन्यवाद करना चाहता हूं जिनोंने लाजवा प्रड़क्ट और बैतरिन प्लान का निर्माण किया पंका सर रमेश सर ओम सर का जिनके माध्यम से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता और आगे बढ़ने को मिलता है हमारे साथ ही जितने भी इस वीकली मीटिंग में आते रहते हैं सबका धन्यवाद सभी लोगों ने बड़े ध्यान से आज की मीटिंग को सुना सबका धन्यवाद लेकिन आज फिर मैं एक बाते आप सब लोगों के सामने रखना चाहता ह आज करीब 41 से 45-48 लोग इस सिस्टम में आये थे लेकिन अगर मैं अपनी टीम की में बात करूं तो 16 लोग मुझे जोड़ करके 16 लोग हैं तो ये भी हम सब को इस पर सोचना पड़ेगा कि अगर 46 लोगों में 16 लोग इधर से आ रहे हैं तो पुरे इंदुस्तार में और भी बहुत सारे लोग हैं तो सभी प्रयास करें क्योंकि जब तक इसमें संख्या नहीं बढ़ेगी तो एक विश्वास और नहीं बढ़ेगा हमारा तो इन सारी चीज़ों को और बढ़ाते चले जाएं और उन सभी ग्रेट लीडरों का भी धन्यवाज जिनके माद्यम से हम सब लोग सीख रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं अंत मैं एक लाइन कहना साओंगा और उसके बाद मीटिंग को मैं समात करना साओंगा जीवन में आपकी उम्र कितनी है आप किस उम्र के हैं यह इंपॉर्टन नहीं है आपकी सोच किस उम्र की है यह इंपॉर्टन नहीं है कैसा जूता पहनते हैं उससे भागे नहीं बनता है कैसा कदम उठाते हैं उससे भागे बनता है धन्यवाद आप सबीगा